प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। संस्कृत की कक्षा में आपका फिर से स्वागत है। आज हम कक्षा 8th के दूसरे अध्याय बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता का अग्रिम पैराग्राफ उसका अध्ययन करेंगे। एतस्मिन् अंतरे इसी अंतर में, इसी समय के बीच, गुहायाः गुफा का स्वामी मालिक दधिपुच्छः दधिपुच्छ नाम नाम का श्रृगालः गीदड़ समागच्छत आ गया। आपने पढ़ा कल खर नखर नाम का सिंह भूख से व्याकुल हुआ, एक गुफा में प्रवेश कर गया शिकार को पकड़ने के लिए। अब उसी समय के कुछ अंतर बाद जो है एक श्रृगाल गीदड़ जो उस गुफा का स्वामी था, जिस गुफा में शेर चला गया, अब वो दधिपुच्छ आ गया। गीदड़ स्वभाव से चालाक होता है। स उसने, किसने? गीदड़ ने, यावत जहां पश्यति देखता, तावत वहां सिंह पद पद्धति शेर के पद पांव के पद्धति निशान गुहायाम गुफा में प्रविष्टा प्रवेश करते हुए दृश्यते दिखाई दिए। अब गीदड़ ने देखा कि जहां देखो वहां शेर के पांव के निशान हैं और गुहायाम गुफा में प्रवेश करते हुए दिखाई दिए। न च बहिरागता, न नहीं बहिरागता बाहर आते हुए नहीं दिखाई दिए, अंदर जाते हुए दिखाई दिए। श्रृगालः अचिंत्यत, श्रृगाल ने सोचा, गीदड़ ने सोचा, अहो विनष्टोस्मि, अहो अरे विनिष्टो अस्मि, मैं तो मारा गया। नूनम निश्चय ही अस्मिन बिले, इस बिल में, इस गुफा में सिंह शेर अस्तिति है, तर्कयामी ऐसा सोचता हूँ। तत् किम करवाणे, तत् तो किम क्या करवाणे किया जाए। इस प्रकार से जो गीदड़ है वह सचेत हो जाता है। आपको इसके शब्दार्थ अवश्य करने हैं। अंतरे बीच में, श्रृगालः गीदड़, सिंह पद पद्धति शेर के पैरों के चिन्ह, बहिरागतः बही बाहर, प्लस आगता बाहर आते हुए, अस्तिति अस्ति प्लस इति है ऐसा, तर्कयामी सोचता हूँ। एवं विचिन्त्य ऐसा सोच करके, दूरस्थः दूर से ही, रवम शब्द कर तुमारब्ध करना शुरू कर दिया।
अब ऐसा सोच करके गीदड़ ने कि भाई इस गुफा में तो शेर है, मैं तो मारा जाऊंगा, दूर से ही उसने शब्द बोलना आरंभ कर दिया, भो बिल भो बिल, अरे गुफा अरे गुफा, किम क्या न समरसी, क्या तुझे याद नहीं, यन्मया त्वया सह, यत की मया मेरी, त्वया सह तुम्हारे सह साथ, समयः समय होता शर्त, समयः शर्त कृतो अस्ति हुई है, कि आपकी मेरे साथ एक शर्त लगी हुई है कि यत जब अहम मैं बाह्यतः बाहर से प्रत्यागमिष्यामि वापिस लौट कर आऊँ, प्रति होता वापिस की तरफ, कि यत अहम जब मैं बाह्यतः बाहर से प्रत्यागमिष्यामि बाहर से वापिस आऊँ, तदा तब त्वम तुम माम मुझे आकारयिष्यसि पुकारोगी। कि हे बिल मेरी तेरे साथ जो समय शर्त हुई है कि जब भी मैं बाहर से आऊँ तुम मुझे पुकारोगे, यानी मेरे नाम से पुकारोगे। यदि यदि त्वम तुम माम मुझे न आहवयसि नहीं पुकारती, तरही तो अहम मैं द्वितीयम दूसरे बिलम बिल में यास्यामि चला जाऊंगा ऐसा। अथ इसके बाद एतत् श्रुत्वा यह सुनकर के सिंह शेर ने अचिंतित सोचा, नूनम निश्चय ही ऐसा यह गुहा गुफा स्वामिनः अपने स्वामी का सदा समाह्वानम करोति आह्वान करती है। भाई उसने सोचा कि ये रोजाना नूनम निश्चय ही ऐसा ये जो गुफा है अपने स्वामी का सदा आह्वान करती है, यानी उसको बुलाती है पुकारती है, परंतु मद भयात मेरे भय से न नहीं किंचित कुछ भी वदती कुछ भी नहीं बोलती। अब शेर सोचता है कि निश्चय ये जो गुफा है वो अपने स्वामी का आह्वान करती है, परंतु मद भयात मेरे भय से जो है कुछ भी नहीं बोलती। तो इनके शब्दार्थ देखिए। विचिन्त्य सोचकर रवम आवाज को, समयः शर्त, बाह्यतः बाहर से, प्रत्यागमिष्यामि प्रति आगमिष्यामि वापस आऊंगा, आकारयिष्यसि पुकारोगी, यास्यामि जाऊंगी, तत्श्रुत्वा तत्श्रुत्वा वह सुनकर, समाह्वानम सम प्लस आह्वानम साथ में आह्वान। प्रिय विद्यार्थियों, समय से आपको यह चैप्टर पूरा करना है और सब्सक्राइब और लाइक अवश्य करें ताकि आपको नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद।